UPTET 2021 के लिए पीएनपी के द्वारा ऑफिशियल आंसर की जारी कर दिया गया है। इसमें कुछ ऐसे विवादित प्रश्न अभी भी हैं जिसके उत्तरों के बदलने के चांसेस पूरे हैं, या फिर सभी अभ्यर्थियों को इसके सापेक्ष कॉमन नंबर दिया जा सकता है, क्योंकि इनके द्वारा जो उत्तर बताए गए हैं वो पूरी तरीके से गलत हैं। कौन-कौन से ऐसे विवादित प्रश्न हैं जिसके उत्तरों को पीएनपी संशोधित उत्तर कुंजी में बदल सकता है या फिर सभी अभ्यर्थियों को कॉमन नंबर दे सकता है, इसके रिगार्डिंग इस वीडियो में डिटेल में चर्चा होगी, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सीडीपी में पहला विवादित प्रश्न दिया गया था, अधिगम हेतु निम्न में क्या सर्वाधिक आवश्यक है। इसका उत्तर पीएनपी ने परिपक्वता को माना है। पीएनपी के अनुसार जब तक परिपक्वता नहीं आती है तब तक अधिगम नहीं किया जा सकता। अगर शैशवावस्था की बात की जाए तो शैशवावस्था में ना तो मानसिक परिपक्वता होती है ना तो शारीरिक परिपक्वता होती है। उस कंडीशन में भी बालक अधिगम करता है। अगर कोई एक साल का बालक है और वो जलते हुए दीपक के पास अगर जाता है और अगर हाथ देता है और हाथ जल जाता है तो उसको अधिगम हो जाता है कि जलती हुई चीज़ों से हमारे हाथ जल सकते हैं। तो किसी भी क्रिया द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है। तो इसके लिए आवश्यक नहीं है कि आप परिपक्व हों मानसिक रूप से या फिर शारीरिक रूप से। इस वजह से ये उत्तर बिल्कुल गलत है। अब इसका उत्तर क्या होगा इसको सुनिए। इसके दो विकल्प सही हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा चांसेस हैं अभिप्रेरणा उत्तर सही होने के सबसे ज़्यादा चांसेस है। अभी मैं इसका प्रमाण भी दिखाऊंगा, ठीक है। और इसके अलावा रुचि भी इसका उत्तर हो सकता है। पहले इसको समझिए क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं। देखिए, एक कक्षा में अभिप्रेरणा, टीचर का काम क्या होता है? सभी को मोटिवेट करना, अभिप्रेरित करना कि आप ये चीज़ कर सकते हैं। तो कक्षा में 50-60 अगर विद्यार्थी हैं तो सभी को एक समान मोटिवेट टीचर करता है, लेकिन सबका रिजल्ट अलग-अलग आता है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की रुचि अलग-अलग है। अब जब आप बच्चे को कितना भी मोटिवेट कर ले, जब उसके अंदर खुद की रुचि नहीं होगी पढ़ने के लिए तो वो अधिगम नहीं कर पाएगा। तो कहीं ना कहीं रुचि भी एक इसका प्रमुख उत्तर हो सकता है। लेकिन जो एनसीईआरटी की बुक है वो क्या कहती है ये जानना बेहद जरूरी है। चलिए देखते हैं एनसीईआरटी में इसका प्रमाण क्या दिया गया है। स्क्रीन पर आप एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ की साइकोलॉजी की बुक देख पा रहे होंगे। यहाँ पर मोटिवेशन के बारे में लिखा गया, आप स्क्रीन पर देखिए, motivation is a prerequisite for learning, यानी कि जो अभिप्रेरणा है वो लर्निंग, अधिगम के लिए आवश्यक है। तो हो सकता है कि जब पीएनपी के द्वारा रिवाइज्ड आंसर की जारी किया जाए तो परिपक्वता को बदल करके इसका उत्तर अभिप्रेरणा कर दिया जाए, क्योंकि एनसीईआरटी में इसके साक्ष्य उपस्थित हैं। इसके अलावा इस संभावना से भी इनकार नहीं की जा सकती कि पीएनपी रुचि पर भी विचार कर सकता है, क्योंकि जिस प्रकार से मैंने उदाहरण दिया कि एक ही कक्षा में टीचर सबको एक समान मोटिवेट करता है अधिगम के लिए, लेकिन रिजल्ट अलग-अलग होता है। क्यों? क्योंकि बच्चे की रुचि अलग-अलग है। कोई बच्चा पढ़ने में इंटरेस्ट ले रहा है तो उसका अधिगम अच्छा होगा, कोई बच्चा अगर पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है तो उसका अधिगम कम होगा। यानी कि अधिगम कहीं ना कहीं रुचि पर भी निर्भर कर रही है। लेकिन यहाँ पर सबसे सर्वाधिक की बात की गई है, सर्वाधिक आवश्यक क्या होगा, तो इस वजह से इन दोनों ऑप्शंस में फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस हैं, लेकिन अगर एनसीईआरटी की बातों पर विश्वास करें तो सबसे ज़्यादा जिसके प्रबल चांसेस हैं वह अभिप्रेरणा उत्तर हो सकता है पीएनपी के रिवाइज्ड आंसर की में। आपने क्या लगाया था कमेंट करके जरूर बताएगा और आपके हिसाब से इसका उत्तर क्या होना चाहिए कमेंट करिएगा। दूसरा विवादित प्रश्न सीडीपी में ही पूछा गया था, शैशव काल का समय पूछा गया था। यहाँ पर पीएनपी के द्वारा जो उत्तर दिया गया है वो ऑप्शन नंबर चार को दिया गया है, जन्म से छह वर्ष। लेकिन जो सबसे ज़्यादा विवाद है वो ऑप्शन नंबर एक को लेकर के है, जन्म से दो वर्ष तक। अब जो साक्ष्य मांगे जाते हैं वो एनसीईआरटी के ही मान्य होते हैं। एनसीईआरटी में शैशव काल को लेकर के क्या कुछ कहा गया ये जानना बेहद जरूरी है। स्क्रीन पर आप क्लास इलेवेंथ की साइकोलॉजी की एनसीईआरटी बुक देख पा रहे होंगे। यहाँ पर पहले पैरा के लास्ट लाइन में आप देखिए, the child during infancy, infancy means शैशवावस्था, शैशव काल की बात की जा रही है। That is the two years of life, first two years of life. यहाँ यानी कि यहाँ से ये क्लियर हो जा रहा है कि एनसीईआरटी शैशवावस्था, शैशव काल को जन्म से दो वर्ष तक को मान करके चलता है और एनसीईआरटी के प्रमाण को अगर पीएनपी ने माना तो उत्तर बदल करके जीरो से दो साल हो सकता है। तो ये भी प्रश्न विवादित है जिसके ऑप्शन नंबर एक के सही उत्तर होने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में इस बात के प्रमाण हैं कि जन्म से दो वर्ष तक को शैशव काल माना जाता है। अगला जो विवादित प्रश्न है, मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके शिक्षण हेतु किया जाता है। अब यहाँ पर देख लीजिए दो विकल्पों के चांसेस बन रहे हैं। पीएनपी ने इसका उत्तर सृजनात्मकता दिया है, लेकिन अगर समस्या समाधान की बात की जाए तो देखिए समस्या समाधान में भी सृजनात्मकता आती है। कहने का मतलब कि जब किसी प्रॉब्लम को आप सॉल्व करेंगे तो अलग-अलग तरीकों से अगर आप कर रहे हैं तो वो कहा जाएगा कि आप सृजनात्मक तरीके से उसका हल निकाल रहे हैं। और मानसिक उद्वेलन, जहां पर भी सृजनात्मकता आएगी वहां पर मानसिक उद्वेलन आएगा ही आएगा। यानी समस्या समाधान एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है और उसके अंदर भी सृजनात्मकता हो सकती है। इस वजह से इस विकल्प के भी चांसेस बन रहे हैं, क्योंकि ये तो हंड्रेड परसेंट तय है कि सृजनात्मकता उत्तर हो सकती है, लेकिन किसी समस्या को सॉल्व करने के लिए उसके कई नए तरीके अपनाए जा सकते हैं और जहां भी नए तरीके से, मौलिक तरीके से सोचने की बात होगी तो वहां पर सृजनात्मकता आएगा। यानी कहीं ना कहीं समस्या समाधान में सृजनात्मकता इंक्लूड है। इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन के भी चांसेस बन रहे हैं। हालांकि पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार दिया है। अब रिवाइज्ड आंसर की में देखना होगा कि इसका उत्तर क्या माना जाता है, क्योंकि अगर बात करें एनसीईआरटी की तो उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग जो ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है, जिसे हिंदी में मानसिक उद्वेलन कहा जाता है, उस चैप्टर में आप देखेंगे तो उसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग को भी एक जिक्र किया गया है, जो कि समस्या समाधान की ओर इशारा कर रहा है। यानी इस उत्तर को भी इनकार नहीं किया जा सकता। पीएनपी ने इन दोनों ऑप्शंस में एक तरीके से विवाद छेड़ दिया है।
सृजनात्मकता को उत्तर दे करके, क्योंकि समस्या समाधान जहां पर होगा वहां सृजनात्मकता उसमें पहले से इंक्लूड है, तो इस उत्तर के भी चांसेस प्रबल हैं। अब देखना होगा रिवाइज्ड आंसर की में पीएनपी इसको किसको सही मान करके चलती है इसमें से विकल्प में से। अगला विवादित प्रश्न भी सीडीपी का है। निम्नलिखित में ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है? पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार कैनन को माना है। लेकिन अगर बात करें जो प्रश्न पत्र 2017 का रिपीट हुआ है, उस 2017 में भी ये प्रश्न पूछा गया था और ये मामला कोर्ट में भी गया था। कोर्ट ने क्रैशमर को भी सही उत्तर माना था, यानी कि ऑप्शन नंबर दो और ऑप्शन नंबर चार में विवाद है। हालांकि पीएनपी ने इसको उत्तर सही माना है, लेकिन 2017 के रिवाइज्ड आंसर की में पीएनपी ने कैनन और क्रैशमर दोनों को सही मान लिया था, तो इस बार भी उम्मीदें हैं कि दोनों को सही माना जा सकता है। तो जिन्होंने क्रैशमर लगाया है और जिन्होंने कैनन लगाया है, दोनों के उत्तर सही होने के प्रबल चांसेस हैं रिवाइज्ड आंसर की में। अगला विवादित प्रश्न हिंदी का था, आंख की किरकिरी होना का अर्थ क्या है? पीएनपी ने इसका उत्तर अप्रिय लगना माना है, लेकिन ये मामला वर्ष 2017 में भी कोर्ट में गया था, जिसमें कोर्ट के हस्तक्षेप के माध्यम से कोर्ट ने कष्टदायक होना को भी सही उत्तर माना था और पीएनपी ने दोनों विकल्पों को रिवाइज्ड आंसर की 2017 में सही मान लिया था। तो इस बार भी चांसेस हैं कि पीएनपी दूसरे और चौथे दोनों विकल्पों को सही मान सकती है। हालांकि इस बार पीएनपी ने इसको सही माना है, इसके भी प्रबल चांसेस हैं कि चौथे ऑप्शन को भी पीएनपी रिवाइज्ड आंसर की में सही मान सकती है, क्योंकि 2017 माननीय कोर्ट ने दोनों विकल्पों को सही मानते हुए अभ्यर्थियों को नंबर देने का आदेश पीएनपी को दिया था। तो जिन्होंने दोनों विकल्पों में से कोई भी लगाया हो उनके प्रबल चांसेस हैं एक नंबर मिलने के। अगला विवादित प्रश्न इंग्लिश से पूछा गया था, the idiom to ring one's own bell means. PNP ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर एक को माना है, लेकिन इस प्रश्न में विवाद है ऑप्शन नंबर तीन को लेकर के। अब इसका सही उत्तर क्या होगा इसको समझिए। यहां पर दिया गया to ring one's own bell, यहां पर अगर ओन नहीं लिखा रहता, ठीक है, तो यहां पर किसी व्यक्ति की बात हो रही थी, मतलब किसी भी व्यक्ति की बात हो रही थी, लेकिन यहां पर ओन लिखने की वजह से यह कंफर्म हो गया है कि व्यक्ति स्वयं की बात कर रहा है, मतलब कोई भी व्यक्ति स्वयं की बात कर रहा है, ठीक है। अब जो पीएनपी ने उत्तर माना है ऑप्शन नंबर एक, इसमें देखिए, इसमें स्वयं की कहीं भी चर्चा नहीं की गई है। To be one's publicity agent, मतलब किसी के प्रचारक होना, किसी का प्रचारक होना इसका अर्थ हुआ। लेकिन अगर इसमें देखेंगे तो आप स्वयं का सेंस निकल रहा था, ठीक है, लेकिन इसमें किसी भी व्यक्ति की चर्चा की गई है, उसके स्वयं की चर्चा नहीं की गई है, मतलब कोई व्यक्ति दूसरे के भी पब्लिसिटी एजेंट बन सकता है। इस वजह से ये उत्तर गलत हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर स्वयं का चर्चा ही नहीं किया गया है इस विकल्प में, जबकि ऑप्शन, जबकि जो प्रश्न है उसमें ओन यानी स्वयं की चर्चा की गई है। अब अगर ऑप्शन नंबर तीन को आप देखेंगे तो इसको ध्यान से देखिए, To indulge in self praise, यहाँ पर देखिए ऐसे व्यक्ति की बात कर रही है जो कि अपनी प्रशंसा खुद करता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेल्फ की बात की गई है, यानी स्वयं की बात की जा रही है। और यहाँ पर भी देख लीजिए इसका अर्थ उसी सेंस में निकल रहा है, to ring one own's bell, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो खुद अपनी घंटी बजा रहा है, मतलब खुद अपनी प्रशंसा करना, उस सेंस में इसका अर्थ निकल रहा है। तो इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन के इसके प्रबल चांसेस हैं। ऑप्शन नंबर तीन इसका एक सही उत्तर हो सकता है। हो सकता है पीएनपी रिवाइज्ड आंसर की में ऑप्शन नंबर एक को बदल करके ऑप्शन नंबर तीन को सही मान ले। आप लोग ने इसका उत्तर क्या लगाया है और क्या होना चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात करेंगे अगले विवादित प्रश्न की, जो कि इंग्लिश से ही है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे फिल इन द ब्लैंक था और dash of playing the children went home. यहाँ पे पीएनपी ने इसका सही उत्तर option number two being tired को माना है, लेकिन ग्रामेटिकली अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर चार हैविंग टायर्ड में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इस वजह से इस प्रश्न में ये दोनों विकल्प सही हो सकते हैं। पीएनपी ने सिर्फ ऑप्शन नंबर टू को सही माना है। हो सकता है कि रिवाइज्ड आंसर की में इनके द्वारा ऑप्शन नंबर चार और ऑप्शन नंबर दो दोनों को सही मान लिया जाए। आपने क्या इसका टिक किया है और आपके अनुसार क्या सही होना चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। पीएनपी ने वर्ष 2017 में जो यूपी टेट का पेपर दिया था उसकी गलतियों से कुछ भी सबक ना लेते हुए उन सभी गलतियों को फिर से दोहरा दिया है, जिसकी वजह से मामला माननीय कोर्ट गया था। 136 नंबर का प्रश्न ईवीएस में पूछा गया था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र के खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता होता है। पीएनपी ने उसका उत्तर एक मांसाहारी को माना है, जो कि एक तरीके से सही भी है, लेकिन ये मामला माननीय कोर्ट गया था और माननीय कोर्ट ने इसका उत्तर जीवाणु को भी मान लिया था। और उस समय पीएनपी ने जो रिवाइज्ड आंसर की जारी किया उसमें ऑप्शन नंबर एक और चार दोनों को सही माना, लेकिन इस बार पीएनपी ने सिर्फ ऑप्शन नंबर एक को सही माना है। तो ये प्रबल चांसेस हैं कि जो रिवाइज्ड आंसर की जारी होगा उसमें ऑप्शन नंबर चार और ऑप्शन नंबर एक दोनों को सही माना जा सकता है। माननीय कोर्ट ने इसके सापेक्ष पीएनपी को आदेश जारी किया था और पीएनपी ने रिवाइज्ड आंसर की में भी दोनों को सही मान लिया था। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर एक और ऑप्शन नंबर चार यानी कि मांसाहारी या फिर जीवाणु में से कोई भी एक लगाया होगा, उनके प्रबल चांसेस हैं कि आपको एक नंबर मिलेगा।